नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल alltechnicalsolution में। तो दोस्तों, अगर आपका डिश टीवी का कनेक्शन है और उसके सिग्नल अगर लॉस्ट हो गए हो तो आप उसे mobile से किस तरह से सेट कर सकते हैं, यह हम आज के वीडियो में बताने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको ये Satellite finder नाम का ऐप अपने mobile में डाउनलोड करके लेना है। तो इसे आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे सिंपली प्ले स्टोर पर जाना है। तो मैं यहाँ पे प्ले स्टोर पर जाता हूँ और यहाँ पे आपको सर्च करके लेना है Satellite finder align antenna. तो इस तरह से आप इसे यहाँ पे सर्च कर लीजिए, या मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो आप इसे डाउनलोड करके अपने mobile में इंस्टॉल कर लीजिए। मैं अभी इसे ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है। तो इसे ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस यहाँ पे आने वाला है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहली चीज़ ये करनी है दोस्तों कि आपको अपने mobile का लोकेशन या जीपीएस सर्विस है वो यहाँ पे स्टार्ट करके लेना है। तो मैं अपने mobile का लोकेशन यहाँ पे ऑन करके लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की परमिशंस के लिए पूछेगा, तो आप यहाँ पे यस कंटिन्यू पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस मिल रहे हैं, find satellite, level meter, inclinometer and GPS compass. तो आपको यहाँ पे सबसे पहले वाला जो है फाइंड सैटेलाइट का, वहाँ पे आपको क्लिक करके लेना है। उसके बाद सारे परमिशंस को आप यहाँ पे नीचे से अलाउ कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का जीपीएस का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। तो उसके बाद दोस्तों आपको नीचे यहाँ पे सिलेक्ट सैटेलाइट का एक ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे सैटेलाइट्स की लिस्ट यहाँ पे मिलने वाली है। तो आपको यहाँ पे अलग अलग डिश के लिए अलग अलग सैटेलाइट यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। तो आज हम डिश टीवी का कनेक्शन यहाँ पे सेट करने वाले हैं, तो उसके लिए हमें यहाँ पे एन एस एस सिक्स नाम का सैटेलाइट सेट करना होगा। तो हमें इस लिस्ट में एन एस एस सिक्स सर्च करना होगा, या आप इसे यहाँ पे ऊपर से डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ऊपर जो सर्च का आइकॉन है यहाँ से मैं एन एस एस सर्च करके लेता हूँ और मुझे यहाँ पे एन एस एस सिक्स मिल गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं इसे यहाँ पे सिलेक्ट करके लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका एन एस एस सिक्स ये सैटेलाइट यहाँ पे सेट हो गया है। तो दोस्तों ये हमारा स्टेप नंबर वन हो गया। उसके बाद हमें अपने डिश का एजीम्यूट सेट करना है, मतलब हमारे डिश की डायरेक्शन सेट करना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने डिश के एग्जैक्टली ऊपर खड़े होना है और आपको अपने mobile को अपने हाथ में हॉरिजॉन्टल रखना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका mobile हॉरिजॉन्टल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप इसे ज़मीन पे भी रख सकते हो। तो अपना mobile पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल रखने के बाद आपको यहाँ पर नीचे टर्न the antenna ऐसा एक ऑप्शन दिख रहा है। तो ये आपको बता रहा है कि आपको अपने डिश को यहाँ पे थोड़ा सा राइट में रोटेट करते जाना है। जैसे ही आप ज़्यादा नज़दीक जाओगे यहाँ पे ग्रीन सिग्नल्स आपको मिल रहे हैं। तो आप जैसे ही यहाँ पे परफेक्टली डायरेक्शन में आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे परफेक्ट लोकेशन ऐसा एक ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो जिस डायरेक्शन में अभी आपका mobile है वही आपके डिश की यहाँ पे एग्जैक्टली डायरेक्शन होने वाली है और आपको इसी डायरेक्शन में अपने डिश को यहाँ पे सेट करके लेना है। तो उसके बाद दोस्तों हमारा जो स्टेप नंबर थ्री है वो है हमारे डिश का एल एन बी सेट करना। तो दोस्तों इसके लिए हम अपने डिश के एग्जैक्टली सामने यहाँ पे खड़े होने वाले हैं और दोस्तों हम अपने एल एन बी को यहाँ पे धीरे धीरे से ट्विक करने वाले हैं। और जहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे हाई फ्रीक्वेंसी मिल रही है वहाँ पे दोस्तों आपको अपने एल एन बी को सेट करके लेना है।
तो इस तरह से दोस्तों आप अगर सेटिंग करते हो तो आपके डिश के सिग्नल्स यहाँ पे डेफिनेटली आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।